Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिक्स वेज पकौड़े। जी हाँ, ये पकौड़े इतने टेस्टी बनते हैं, मैं आपको क्या बताऊँ। खाली चाय आपको पीने की ज़रूरत नहीं है, जब भी भूख छोटी मोटी लगे तो इस तरह से आप पकौड़े बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए इन बढ़िया से पकौड़ों की रेसिपी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये वेजीज मैंने ली हैं, ज़्यादा वेजीज मैंने नहीं ली, जिसमें मैंने लिया है पालक के पत्ते, एक आलू लिया है जिसे मैंने अच्छी तरह से छील कर धो लिया है, साफ़ कर लिया है, गोभी के टुकड़े दो छोटे छोटे लिए हैं और एक प्याज कट करके लिया है और दो हरी मिर्च। इन सबको हमने अच्छी तरह से चॉप कर लेना है। तो देखिए, चॉप कर लिया है मैंने चारों चीज़ों को, और ज़्यादा बड़े बड़े नहीं हैं, बिल्कुल छोटे छोटे हैं। इसे डाल लेते हैं एक बोल में। तो ट्रांसफ़र कर दिया मैंने एक बाउल में। तो फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, इसमें ऐड करना है नमक। तो नमक आप उतना ही इसमें ऐड कीजिए जितना आपको चाहिए इसमें, यानी कि टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना पकौड़ों के लिए हमें चाहिए होता है। अब इन सभी सब्जियों में नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। फ्रेंड्स, हमें अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये वेजेस अभी काफ़ी सारा पानी रिलीज़ कर देंगी। तो 10 मिनट हमें इसे रेस्ट पर रखना है फ्रेंड्स, और उसके बाद हम करेंगे आगे का काम। तो चलिए 10 मिनट के बाद मिलती हूँ मैं आपसे। तो लीजिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो चुके हैं, तो काफ़ी वेजीज ने पानी रिलीज़ कर दिया है। अब डालेंगे हम इसमें बेसन। तो बेसन को पहले से ही मैं छान चुकी हूँ और अब डाल देते हैं इसमें। बाकी जो थोड़ा सा लगा हुआ है ना कटोरी में, वो भी निकाल लेंगे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और कटी हुई हरी मिर्च। फ्रेंड्स, जिंजर गार्लिक आप चॉप करके भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे डालने से जो फ्लेवर आता है ना पकौड़ों में, मैं आपको बता नहीं सकती, ज़रूर ऐड कीजिए। अब डालते हैं कुछ मसाले। तो आधा चम्मच मैंने डाल दिया इसमें लाल मिर्च का पाउडर यानी रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच डाल दिया हल्दी यानी कि टर्मरिक पाउडर, आधा चम्मच ही डाल देंगे इसमें अमचूर पाउडर यानी कि ड्राई मैंगो पाउडर, आधा चम्मच इसमें मैंने डाल दिया धनिया पाउडर यानी कि कोरिएंडर पाउडर, और थोड़ा सा जो बेसन लगा हुआ था ना कटोरी में, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो बस अब हमें इसमें ऐड करना है बेकिंग पाउडर। बाकी मसाले मैं कुछ ज़्यादा नहीं ले रही हूँ, इन्हीं मसालों से ही बहुत बढ़िया फ्लेवर आ जाता है फ्रेंड्स पकौड़ों में। तो थोड़े से हमारे जो पकौड़े हैं अंदर से सॉफ्ट रहेंगे बेकिंग पाउडर ऐड करने से। तो वन फोर्थ टी स्पून के करीब मैंने इसमें बेकिंग पाउडर डाला है फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा नहीं। अगर आप बेकिंग सोडा डालना चाहते हैं तो एक पिंच के करीब आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए इन सभी चीज़ों को हमें अब अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो हाथों से ही अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सब्जियों के जो जूसीज़ हैं वो भी हमारे अच्छी तरह से रिलीज़ हो जाएं और पकौड़ों के साथ बेसन के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। तो पानी इसमें देखिए मैंने कोई एक बूंद भी नहीं ऐड किया है।
अगर आपको थोड़ा सा बेसन ज़्यादा इसमें लग रहा हो अगर तो आप थोड़े से स्प्रिंकल कर सकते हैं पानी, लेकिन मैंने बिल्कुल बेसन परफेक्ट डाला है तो इससे ज़्यादा हम बेसन का ऐड इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स तो देखिए सभी चीज़ें मैंने अच्छी तरह से हाथों से ही मिक्स कर दी हैं। जब भी आप कुकिंग करें तो हाथों को पहले अच्छी तरह से धो लीजिएगा, उसके बाद ही आप कुकिंग कीजिए। तो देखिए बाइंडिंग बहुत ज़बरदस्त हो रही है। फिर भी हम इसे आप पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर ज़रूर रखेंगे ताकि थोड़ा सा पानी और रिलीज़ हो जाए। तो लीजिए पाँच मिनट हो गए हैं, अब डालते हैं इसमें कटा हुआ हरा धनिया। एक बार फिर अच्छी तरह से करते हैं इन सभी चीज़ों को मिक्स। तो पकौड़े हमारे बनाने के लिए मिक्सचर बिल्कुल तैयार है, बिल्कुल परफेक्ट है। और मैंने फ्लेम ऑन कर कढ़ाई रख दी है और उसमें डाल दिया है ऑयल मीडियम फ्लेम पर गर्म होने के लिए। तो चलिए फटाफट से फ्राई भी कर लेते हैं इन पकौड़ों को। तो डाल देते हैं पकौड़े बनने के लिए मिक्सचर इसमें। देखिए फ्रेंड्स, अब आपको इसमें पकौड़ों को कोई शेप देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो मिक्स वेज हम पकौड़े बना रहे हैं ना, इसको आप जिस तरह से बैटर उठा रहे हैं या मिक्सचर उठा रहे हैं उसी तरह से इस ऑयल में डाल दीजिएगा। तो देखने में भी सुंदर लगते हैं और खाने में भी बहुत लाजवाब लगते हैं। तो डाल देते हैं जितने इस ऑयल में आते हैं, उसके बाद हम दूसरा बैच बाद में फ्राई कर लेंगे। तो चाय के साथ इस तरह से गर्मा गर्म पकौड़े आप बनाकर इंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स। खाने में बहुत टेस्टी, बहुत लाजवाब लगते हैं। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी simple simple easy easy videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो देखिए कुछ सेकंड्स के बाद ही हमें इसे अलट पलट करना है ताकि अच्छी तरह से ये पक जाएं। ज़्यादा समय नहीं लगता, तीन से चार मिनट में हमारे पकौड़े बहुत ज़बरदस्त बनकर तैयार हो जाते हैं। तो लीजिए, और बाकी वेजीज़ आप इसमें कोई भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये Palak, Aloo, Palak, pyaaz और गोभी के पकौड़े बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स, तो मैं तो इन्हीं से ही तैयार कर रही हूँ। बाकी भी क-, मैंने कई वेजीज़ के आ, मतलब कि पकौड़े इसमें अपलोड किए हुए हैं चैनल में, आप देख सकते हैं। तो चलिए ये एक बैच तो हो गया हमारा बिल्कुल तैयार। कलर भी देखिए कितना बढ़िया आया है और बहुत ही कुरकुरे हमारे ये पकौड़े बने हैं, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और बाहर से बिल्कुल कुरकुरे। तो दूसरा बैच भी हमारा लगभग तैयार हो चुका है, फ्राई हो चुका है। तो बस इसे भी निकाल लेते हैं और फिर मैं आपको दिखा दूंगी कि हमारे पकौड़े किस तरह के बने हैं। तो लीजिए सभी पकौड़े मैंने निकाल लिए हैं फ्राई करके, और ये देखिए कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं ना, देखने में ही कितने टेस्टी लग रहे हैं और खाने में वाकई बहुत ही टेस्टी हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाले हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।